चलिए, इस बीच हमारे साथ और एक मेहमान जुड़े हैं, हमारे साथ Mohit Modi जुड़े हैं CRISIL के, उनसे बात करते हैं। मोहित, मॉर्निंग टू you, शुक्रिया इस बातचीत में शामिल होने के लिए। आपका व्यू मार्केट पे इस समय क्या है? Are you tempted to change it? एक तो जो पॉलिसी से जुड़े हुए स्टेटमेंट आ रहे हैं सरकार की तरफ से, और दूसरा जिस तरह से ग्लोबली हमने एक लिक्विडिटी को सस्टेन होते देखा है।
देखिए, सरकार की तरफ से स्टेटमेंट्स तो आए हैं, लेकिन अभी इन स्टेटमेंट्स पे एक्शन होने में थोड़ा टाइम दिख रहा है। आ, कल ही फाइनेंस मिनिस्टर जी ने 10 पॉलिसीज़ 10 पॉइंट्स किए। अगर मैं उनको ब्रॉड लेवल पे देखूं तो तीन चार मुख्य चीज़ें उभर के सामने आती हैं। एक है, वो बात कर रहे हैं फिस्कल कंसोलिडेशन की, इसका मतलब कि खर्चों में संयम बरतेंगे, सरकार राज्यों के और देश के टोटल खर्चे को कम करने की कोशिश करेंगे। दूसरा बात कर रहे हैं टैक्स पॉलिसी के रिव्यू की, जो कि एक इन्वेस्टर के इन्वेस्टर सेंटीमेंट के अगेंस्ट रहा था, उसको वो रिव्यू करने की बात कर रहे हैं। ये रिव्यू कब तक होगा, कहाँ कब जाके ख़त्म होगा, उसका क्या परिणाम आएगा, ये अभी देखने लायक बात है। तीसरी बात कर रहे हैं कि पीएसयू इन्वेस्टमेंट्स को बढ़ाने के लिए वो पुरजोर कोशिश करेंगे। यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि अभी अभी CRISIL Research ने करीब 15-20 दिन पहले ही एक सर्वे किया था। हमारे सर्वे के अनुसार यह आया था कि देश की टॉप 200 कंपनीज में से, जिनमें कि 30 पीएसयू कंपनीज हैं, अगर उन 30 पीएसयू कंपनीज को हटा दिया जाए तो प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट बहुत नीचे आने की उम्मीद थी इस साल में। अगर प्राइवेट सेक्टर से इन्वेस्टमेंट नहीं आता है और सिर्फ पीएसयू से इन्वेस्टमेंट आता है तो ये पॉजिटिव है इन द सेंस कि पीएसयू इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन अगर प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्ट नहीं करते हैं और प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट मूड नीचे ही रहता है तो ये एक चिंता की विषय बनी रहेगी। इस इस विषय में अगर कुछ होता है तो वो भी एक पॉजिटिव ट्रिगर हो सकता है मार्केट के लिए। अगर कोई पॉलिसी अनाउंसमेंट्स होते हैं जो प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट को बूस्ट करेंगे तो वो एक पॉजिटिव हो सकता है।
आ, लेकिन मोहित, वित्त मंत्री ने जितनी सारी बातें कही हैं उसमें एक दो चीज़ें, जैसे कि अगर वो संकेत दे रहे हैं कि जो रेट्रो टैक्स है उस पर वो विचार कर रहे हैं, उसकी समीक्षा कर रहे हैं, तो अगर संकेत ये है कि वहाँ पर सरकार अपना मन बदलने वाली है, फैसला बदलने वाली है, तो वो पूरी तरह से उनके हाथ में है। लेकिन बाकी जितनी सारी चीज़ें उन्होंने गिनाई है उनमें से कितनी सारी चीज़ें ऐसी लगती हैं कि सरकार चाह ले, सरकार सोच ले तो चीज़ें बदल जाएंगी। क्या आ, सरकार अभी ऐसी स्थिति में है कि एक समिति बना दे तो फिस्कल डेफिसिट कम हो जाए?
जी, समिति बनाने से सिर्फ अगर काम हो सकता होता तो शायद अभी तक हो चुका होता, लेकिन मेरे ख्याल से इसके लिए बहुत ज़्यादा चीज़ों पे ध्यान देने की बात पड़े ज़रूरत पड़ेगी। पहली बात यह है कि फिस्कल कंसोलिडेशन की अगर आप बात करते हैं, अभी CRISIL Research का अनुमान है कि फिस्कल डेफिसिट देश का इस साल में करीब 5.6 से 5.8 परसेंट के आसपास रहेगा। ऐसे में ऐसे में ये कहना बहुत मुश्किल कि सरकार ने जैसे एक बात कही, इंटरेस्ट रेट कम करने की कोशिश करेंगे, उसकी तरफ अंदेशा दिया है। अब अगर फिस्कल डेफिसिट इतने ऊंचे लेवल पर रहता है तो इंटरेस्ट रेट कम करना सरकार के लिए बहुत मुश्किल हो सकता है।
दूसरी बात यही है कि फिस्कल डेफिसिट में एक और वेरिएबल जो सामने आता है वो है मानसून का। अभी अगर आप देश के पाँच राज्य जहाँ पे कि मेजर खरीफ फसल में खरीफ फसलों के लिए जो मेजर मॉनिटरेबल हैं पाँच राज्य जैसे कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और कर्नाटका, इनमें अगर आप देखें तो मध्य प्रदेश में एवरेज मानसून हो चुका है अभी तक, महाराष्ट्र के विदर्भ रीजन में एवरेज मानसून है, लेकिन बाकी सब रीजन में मानसून डेफिसिट है। ऐसे में आ, कुछ राज्य जैसे कि स्पेशली राजस्थान जहाँ पर जो कि कृषि बाहुल्य राज्य है, वहाँ पर अगर वहाँ पर अगर ये होता है कि मानसून कम रहता है ओवरऑल, तो सरकार को अप, अपनी जेब ढीली करनी पड़ेगी और सरकार को वहाँ पे खर्चा करके फिस्कल स्टिमुलस देना पड़ सकता है, जो कि अगेन फिस्कल कंसोलिडेशन के विपरीत जाएगा।
बिल्कुल, चलिए एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, जल्द लौटते हैं।
जी, इस वक्त मोहित अगर IT कंपनियों के कारोबार पे नज़र डाल ली जाए और जिस तरह से कॉग्निजेंट वाली खबर है, अब ये साफ दिखाती है कि ये सिर्फ पूरे बाज़ार की दिक्कत नहीं है, ये कुछ चुनिंदा कंपनियों की दिक्कत है जिसके बारे में बाज़ार पहले से ध्यान दे रहा है कि कई कंपनियाँ अच्छा कर रही हैं, कई कंपनियाँ ठीक नहीं कर पा रही हैं।
राजीव।
बाज़ार सबके लिए एक जैसा है, बाज़ार की स्थितियाँ सबके लिए एक जैसी हैं। तो कॉग्निजेंट का इन्फोसिस को पीछे छोड़ करके आगे बढ़ जाना, साल भर पहले ही उन्होंने विप्रो को पीछे छोड़ा था, तो ये सिर्फ एक कंपनी की खूबी माना जाए या फिर ये देखा जाए कि इन्फोसिस जो पहले काफ़ी आक्रामक थी और बाज़ार को अच्छे से समझ सकती थी, अब वो कहीं ढील दे रही है, कहीं कमज़ोर पड़ रही है?
देखिए देखिए बाज़ार ये ये बात सही है कि ये ये कल का फैक्ट है कि कॉग्निजेंट नंबर टू कंपनी हो गई है इन्फोसिस को पीछे करके, लेकिन ये एक ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर रेस नहीं है। अगर आप लॉन्ग रेंज में देखते हैं, पिछले चार पाँच सालों को देखते हैं, तो एक एक स्टेज ऐसी थी जब IT companies के लिए मार्केट थोड़ा ओपन था, मार्केट में मार्केट में इकोनॉमिक सेंटिमेंट्स ग्लोबली अच्छे हुआ करते थे। आज पिछले तीन चार सालों में स्थिति थोड़ी बदली है और जिसके कारण कि बिजनेस करना डिफ़िकल्ट हो गया है। ऐसे में ऐसे में ऑब्वियसली ये होगा कि आ, कुछ कंपनीज ज़्यादा आक्रामक रवैया अपनाएँगी और उनको उससे फ़ायदा भी मिलेगा, कुछ कंपनीज हो सकता है कि नरम रवैया अपनाएँ और उससे फ़ायदा लें। तो ऐसे में ये कंपनी की स्ट्रैटेजी है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर कौन एक आध कम, एक कंपनी दूसरे से कितना आगे निकलती कितना पीछे निकलती, ये आ, ये quarter on quarter phenomena I would say कि स्ट्रक्चरली I think as बाजार के तौर पे देखा जाए तो हमारा अनुमान था कि अठारह से उन्नीस परसेंट इस साल में रेवेन्यू ग्रोथ होनी चाहिए, वो एक फॉर IT पूरे साल के लिए। दूसरी बात रहेगी कि यूरोजोन में क्या स्थिति उभर के आती है, वहाँ पे वहाँ पे कैसी सिचुएशन होती है, वो एक मॉनिटरेबल रहेगा पूरे बाजार के हिसाब से देखा जाए। तीसरी बात रहेगी कि इन IT companies में कितने प्रतिशत सौदे फिर से रिन्यूअल के लिए आते हैं, IT companies के क्लाइंट्स कितने कितने प्रतिशत सौदे उनके पास लेके आते हैं। अगर हमारा अनुमान है कि ये ये नंबर करीब 20 परसेंट रहेगा। इन सौदों में किस लेवल पे नए प्राइस कॉन्ट्रैक्ट्स रिन्यू होते हैं वो एक कंपनीज के लिए रहेगा। कुछ कंपनी हो सकता है कि अच्छे रेट्स पे रिन्यू कर पाएँ जिससे उनको लॉन्ग टर्म में फ़ायदा मिलेगा और वही एक स्ट्रक्चरली बाजार का लेवल डिफाइन करेगा। I think IT का अगर हम सेक्टर लेवल पे देखें तो पूरी इकॉनमी में I I think still IT is one of the top sectors जो जो एक अच्छा बाजार के एवरेज से अच्छा परिणाम इस साल देने की उम्मीद की जा सकती है।
ऐसा होता है या नहीं? मोहित, आपके लिए सबसे कंफर्टेबल सेक्टर्स इस समय कौन से हैं मार्केट में?
जैसा कि मैंने कहा, इन्फो IT companies एक सेक्टर है जो अभी भी मैं पॉजिटिव हूँ उसके बारे में। हमारा अनुमान है कि ऑन एन एवरेज इस, इस साल में रेवेन्यू ग्रोथ अराउंड तेरह से पंद्रह परसेंट के आसपास होगी, लेकिन IT की ग्रोथ उससे ज़्यादा हो सकती है। इसका एक एक और प्रमुख कारण है कि रुपये रुपया भी कमज़ोर है। अराउंड अराउंड पचपन छप्पन के लेवल पे अगर रुपया रहता है तो ये IT sector को मजबूती ही देगा in terms of realization in rupee terms. So I would say कि IT एक सेक्टर है जो अभी भी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है रिलेटिव लेवल पे।
मोहित, एफआईआई की ओर से लगातार खरीदारी चल रही है और पूरे जुलाई महीने में हमने देखा लगभग दस हज़ार करोड़ रुपए की खरीदारी, अगस्त में भी उन्होंने लगभग इसी तरह का रुझान बनाए रखा है। तो एफआईआई की खरीदारी के पीछे आप क्या देख रहे हैं? क्या एक जो ये पहलू है कि रुपए ने अपने आप को एक हद तक एक दायरे में ही संभाल लिया है, अब वो और ज़्यादा फिसल नहीं रहा और ज़्यादा कमज़ोर नहीं हो रहा। अगर कहीं वापस ऐसी स्थिति बनती है कि रुपए में वापस मजबूती लौटने की उम्मीद बने, तो क्या आपको लगता है कि ये इनफ्लो और तेज़ हो सकता है?
देखिए, बात यह है कि इन्वेस्टर सेंटिमेंट्स कैसे होते हैं देश के लिए, वो एक डिटर्मिनेंट फैक्टर होता है। पिछले छः महीने में अगर देखा जाए तो एक टैक्स, नया टैक्स रूल एक इन्वेस्टर सेंटिमेंट के अगेंस्ट रहा था। उसमें थोड़ी क्लैरिटी, अब पॉलिसी इश्यूज पे उसमें थोड़ी क्लैरिटी आ रही है। दूसरे लेवल पे देखा जाए तो प्राइम मिनिस्टर जी ने खुद ये कई बार अनाउंसमेंट दिए हैं कि हम एक्नॉलेज करते हैं देश में थोड़े पॉलिसी लॉक जैम्स हैं और उनको हम ठीक करने की कोशिश करेंगे। सो ये एक ये भी एक इन्वेस्टर सेंटिमेंट के लिए एक पॉजिटिव रहा रहा है। तीसरी बात, जैसा कि आपने कहा कि रुपया बहुत वॉलेटाइल वॉलेटाइल था बिटवीन जनवरी एंड जून, और पिछले एक डेढ़ महीने में अगर हम देखें तो रुपया एक एक स्तर पे बना हुआ है, जो जो एक स्थिरता देता है लोगों के लोगों के अनुमान के लिए, और उस स्थिरता के कारण भी इन्वेस्टर सेंटीमेंट पॉजिटिव होते हैं। सो ये दो तीन चीज़ें हैं जो इन्वेस्टर सेंटीमेंट्स को अभी पॉजिटिव थोड़ा पॉजिटिविटी दिए हुए हैं। At the same time there are also negative factors और there are balancing factors, जैसे कि मानसून एक मॉनिटरेबल है अभी, फिस्कल डेफिसिट एक मॉनिटरेबल है देश के लिए, ग्लोबली क्या होता है, एक यूरोजोन में क्या होता है वो एक मॉनिटरेबल है देश के लिए। तो ये तीन चीज़ें भी हैं जो जो उसको बैलेंस किए हुए हैं। अब ये अनुमान लगाना बहुत मुश्किल है कि अगले एक महीने में और दो महीने में इनमें से कौन सी चीज़ किस चीज़ के ऊपर भारी पड़ती है।
मोहित, ये जो पूरा रिजल्ट सीजन रहा है इसमें अभी तक आपका आकलन क्या है? अनुमानों से बेहतर, अनुमानों के हिसाब से या फिर थोड़ा कमज़ोर, क्या है?
अनुमानों के हिसाब से ही रहा है अभी तक हमारे, लेकिन एक बात ये भी है कि हमारे अनुमान थे कि रिज़ल्ट नॉर्मल से या जो पिछले दो तीन सालों में आया उसमें कमज़ोर रहेगा, और ये रिज़ल्ट उतना ही रहा है करीब करीब। हमारे अनुमान थे कि अराउंड तेरह से पंद्रह परसेंट के बीच में रेवेन्यू ग्रोथ दिखेगी भारत की सारी कंपनियों के बीच में, और अभी तक उसी हिसाब से रहा है। कुछ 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 सेक्टर्स में, जैसे कि IT sector में एक थोड़ी उथल पुथल देखने को मिली थी, कुछ कंपनीज़ के रिलेटिवली रिजल्ट अच्छे आए, कुछ कंपनीज़ के एक्सपेक्टेशन से कम आए, लेकिन ओवरऑल अभी तक जो अनुमान थे, जो उम्मीद थी कि रिजल्ट जैसा आएगा उस उतना ही पे ही रहा है।
हुए। मोहित, क्या कहेंगे आज की ओपनिंग पर आप?
देखिए, आज की ओपनिंग के बारे में सेंटिमेंटली अगर देखा जाए तो आज कल के अनाउंसमेंट्स के बाद sentiments were positive. I think दो तीन रिजल्ट्स भी आए हैं uh, कल के मार्केट क्लोजिंग के बाद। सो, अभी उन उन काउंटर्स में ज़्यादा मूवमेंट आप देखा नहीं गया है। uh, मेरे ख्याल से uh, अगले 10-12 दिनों में मार्केट ये वॉच करेगा कि जो प्रॉमिसेस या जो पॉलिसी इश्यूज़ के बारे में जो अनाउंसमेंट्स हुए हैं उनके ऊपर कितना एक्शन होता है, कहाँ कहाँ पर उसको उसके सीधे पॉलिसी पे इम्पैक्ट आता है और बॉटलनेक्स खुलते हैं। उससे एक स्ट्रक्चरली I think market को एक डायरेक्शन मिलने की संभावना है।
जी मोहित, एक पहेली बाजार में अभी समझ समझ में नहीं आ रही। डीएलएफ का हमने पिछले दिन नतीजा देखा, बिक्री में कमी, मुनाफे में कमी, कर्ज को लेकर स्थिति साफ नहीं, विश्लेषकों का जो अनुमान था उसके मुकाबले कमजोर प्रदर्शन, लेकिन शेयर भाव पिछले दिन भी बेहतर, आज भी बेहतर, कहानी क्या है?
देखिए, डीएलएफ ने अभी तक अपने ऑपरेटिंग रिजल्ट्स अनाउंस किए हैं, बैलेंस शीट अनाउंस नहीं की है। और उनका सबसे बड़ा जो मॉनिटरेबल वो था वो ये था कि उनके पास करीब बाईस हज़ार सात सौ करोड़ का डेट था। इस साल हमारे अनुमान के हिसाब से उनका नेट ऑपरेटिंग कैश फ्लो करीब पच्चीस सौ करोड़ रहा होगा, और उसमें से उन्होंने कितना डेट रीपेमेंट के लिए यूज़ किया है, I think market में एक वो चीज़ है जो जो देखने लायक होगी। ऑन एन ऑपरेटिंग लेवल उन्होंने बुकिंग्स में इस क्वार्टर में स्ट्रेंथ दिखाई है। उनकी total booking 6.8 million square feet रही है इस क्वार्टर में, जो कि पिछले क्वार्टर को अगर देखा जाए on a Q on Q basis या on a Y basis, yearly basis या क्वार्टरली बेसिस पे देखें, Q four F Y twelve में उनका बुकिंग अराउंड 3.3 थी, Q one F Y twelve में भी अराउंड 3.8 मिलियन स्क्वायर फीट थी। सो बुकिंग लेवल्स इंप्रूव हुए हैं। उन्होंने एक अच्छा गाइडेंस दिया है ऑन ऑपरेटिंग लेवल, लेकिन उनकी बैलेंस शीट अभी तक अनाउंस नहीं हुई है और बैलेंस शीट ही एक चीज़ है जो बाज़ार के लिए या विश्लेषकों के लिए एक मुख्य चीज़ रहेगी कि उन्होंने उसमें से कितना नेट ऑपरेटिंग कैश फ्लोज में से कितना उन्होंने डेट उतारा है।
बाजार ऊपरी लेवल से नीचे आ रहा है। इस समय अगर आप देखें निफ्टी में सिर्फ दो अंकों की मजबूती 5284 का लेवल है। आज का जो लो है वो यही है और बाजार हो सकता है यहाँ से लाल निशान में जाए, बट जिस तरह का अपमूव उसने दिया था उसके बाद हो सकता है कि शायद आज कुछ हद तक बाजार इसी रेंज में घूमता रहे या फिर जिसे कहते हैं कंसोलिडेट करने की कोशिश करे। जो टॉप लूजर्स हैं उसमें रिलायंस पर अब ठीक ठाक नुकसान है, करीब पौने फीसदी की गिरावट है। बीपीसीएल एक परसेंट से ज़्यादा की गिरावट यहाँ पर और हीरो मोटोकॉर्प पौने दो परसेंट नीचे है। आ, मोहित, जो इंटरेस्ट रेट सेंसिटिव स्पेस है, आ, उस जिस तरह के इंडिकेशन कल हमने फाइनेंस मिनिस्ट्री से भी सुने हैं, उसके बाद is it time to get bullish across the board interest rate sensitive space पर?
देखिए, इंटरेस्ट रेट कल उन्होंने अंदेशा दिया है, वित्त मंत्री ने अंदेशा दिया है कि इंटरेस्ट रेट को कम करने की कोशिश करेंगे या उसको रिव्यू करेंगे, आ, लेकिन उसका उसका दूसरा इम्पैक्ट ये भी होगा कि अगर इंटरेस्ट रेट कम होते हैं तो उससे डिमांड साइड बूस्ट आएगा, जो कि I think सबसे बड़ा इशू नहीं है। सो, मेरे हिसाब से इसमें एक्शन होने में अभी टाइम है। मेरे हिसाब से पहला पॉलिसी एक्शन जो जो आज देश को चाहिए वो है infrastructure sector, land acquisition, mining rights, इन सब इश्यूज़ पे क्लैरिटी प्रोवाइड की जाए और इन सब इश्यूज़ पे एक स्ट्रक्चरल पॉलिसी आए। इंटरेस्ट रेट पे अगर मूवमेंट होता भी है तो उससे इन्फ्लेशन को हो सकता है कि फ्यूल हो या महंगाई बढ़े, जो कि अगेन बाज़ार के लिए इतना पॉजिटिव नहीं रहेगा। सो ओवरऑल मेरा अनु CRISIL Research के हिसाब से अनुमान है कि इंटरेस्ट रेट्स पे मूवमेंट is not something जो कि हम उम्मीद करेंगे। हम उम्मीद करेंगे कि पॉलिसी इश्यूज पे पहले मूवमेंट होगा।
चलिए एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक लेकर जल्द लौटते हैं। मोहित, आपकी सलाह फिलहाल हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज जो हैं उन पर क्या है? Because उसमें से कुछ एक कंपनीज हैं जिन्होंने काफ़ी अच्छा आउट परफॉर्म किया है, you know stocks like HDFC, और न्यूज़ फ्लो भी यहाँ पे भी थोड़ा पॉजिटिव हुआ है। पिछले हफ्ते भी हमने देखा इंटरेस्ट रेट यहाँ पर मूव किए गए थे। आ, ये स्पेस कैसा लग रहा है आपको?
सी एच डी एफ सी ने कंसिस्टेंटली 18 से 20 परसेंट के करीब ग्रोथ दी है और एक on the top line side, और I think As as a sector वहाँ पे housing finance is a sector जो इंटरेस्ट रेट सेंसिटिव होता है। uh, वहाँ पर एक और uh, जो दूसरा इशू हम uh, देखने वाला है वो ये है कि एनपीए लेवल इस इंटरेस्ट रेट एनवायरनमेंट में एनपीए लेवल कहाँ पर पहुँचेंगे, क्योंकि वैसे तो हाउसिंग फाइनेंस में the mortgages are backed by security, so security रहती है, लेकिन अगर एनपीए होता है तो उससे इम्पैक्ट होने की संभावना रहती है। Overall I think the sector looks decently good, except the except for the fact that अभी मानसून से uh, कितना इम्पैक्ट आएगा, इंटरेस्ट रेट मूवमेंट कैसे रहते हैं, और उससे अगर इंटरेस्ट रेट इसी लेवल पे स्थिर रहते हैं तो उनसे एनपीएस में कितना किस लेवल का बढ़ोतरी हो सकती है। अगर बढ़ोतरी होती है तो एक मॉनिटरेबल होगा हमारे लिए।
मोहित, आपके किचन में ब्रिटानिया के कितने प्रोडक्ट्स होते हैं?
मैंने ध्यान नहीं दिया, लेकिन ब्रिटानिया के बिस्किट्स और ब्रिटानिया के प्रोडक्ट्स होते हैं, खरीदे जाते हैं।
और और इनमें से
What is asking is आपके पोर्टफोलियो में ब्रिटानिया है?
पोर्टफोलियो में पोर्टफोलियो में ब्रिटानिया अभी हम कवर नहीं करते हैं, सॉरी।
जी, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि ब्रिटानिया, इसके अलावा साथ ही बॉम्बे डाइंग, इन दोनों कंपनियों से वाडिया ग्रुप ने कहा है कि वाडिया ग्रुप का नाम इस्तेमाल करने के लिए आप रॉयल्टी दीजिए। क्या आप मोहित इस मसले को वैसा ही मानेंगे जैसा टाटा ग्रुप अगर कहे, टाटा सन्स कहे कि आप टाटा ब्रांड नेम इस्तेमाल कर रहे हैं इसलिए हमें रॉयल्टी दीजिए, क्या ये वैसा ही मसला रखता है? क्या दोनों चीज़ों को एक बराबर रखा जा सकता है?
देखिए, it all depends on the branding strategy. आप अगर टाटा के प्रोडक्ट्स देखते हैं तो टाटा के प्रोडक्ट्स में अक्रॉस वो टाटा का नाम यूज़ करते हैं, और जैसे कि टाटा मोटर्स, टाटा ऑटोकॉम्प, टाटा टाटा सॉल्ट, हर जगह टाटा एक ब्रांड नेम यूज़ होता है एंड उसका एक रॉयल्टी दी जाती है, and this is a fairly legally established method. Wadia group में uh, वो एग्जैक्टली कैसे उस ब्रांड को यूज़ करने वाले हैं ये स्टडी करने वाली बात होगी, ये अभी अभी मैंने स्टडी नहीं किया है, लेकिन आ, उसके बाद ही उसके ऊपर कुछ लीगल रिव्यू किया जा सकता है या कुछ कुछ रिव्यू दिया जा सकता है कि उस ब्रांड को कैसे यूज़ किया जाएगा और उसके अगेंस्ट रॉयल्टी कैसे वो निर्भर कैसे वो अनुमानित करने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म, <laughs> पर ये हो तो भी बुरा नहीं है, बाजार हमारा बंद हो उसके बाद गिर नहीं जाना चाहिए। <laughs> सबसे बड़ा सवाल जो है वो यही रहता है, कंसर्न यही रहती है। उम्मीद करते हैं ऐसा नहीं हो। बट लार्जली अगर देखें मोहित ग्लोबली, क्योंकि एटलीस्ट इस समय ये अगर आप जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन हैं उनका भी व्यू सुने तो उन, उनका भी ये मानना है कि liquidity driven risk on rally इस समय चल रही है मार्केट में ग्लोबली, ये कितना सस्टेन कर सकती है लुकिंग एट मैक्रो इंडिकेटर्स?
देखिए, इस विचार के पीछे सबसे बड़ा रीज़न ये है कि आज अगर हम यूरोजोन की सबसे बड़ी प्रॉब्लम को देखें वो है वहाँ के बैंक्स का कैपिटलाइजेशन, जो कि देखने में आया है कि वहाँ कैपिटलाइजेशन अगले चार पाँच साल में कैपिटलाइजेशन करने की उम्मीद है, उसके लिए पैसा चाहिएगा वहाँ पर। दूसरी बात यह है कि वहाँ पर फिस्कल प्रूडेंस यानी कि खर्चों में कमी, सरकारी खर्चों में कमी अक्रॉस गवर्नमेंट्स, स्पेशली जो ट्रबल्ड इकॉनमीज़ हैं वहाँ पर उसकी ज़रूरत है। ये दोनों चीज़ें अगले तीन चार साल तक एक थीम की तरह बनी रहेंगी, कभी ऊपर होगी, कभी कभी नीचे होगी, कभी तेज़ होगी, आ, लेकिन ये जब तक रिस्क मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस स्ट्रॉन्ग और स्ट्रॉन्गर नहीं होती और कैपिटलाइजेशन नहीं होता बैंक का, तब तक यूरोजोन में एक टेंटेटिवनेस बनी रहेगी। तो ये ये इशू मेरे ख्याल से एक क्वार्टर या दो क्वार्टर का इशू नहीं है, ये अगले तीन चार सालों में इसके सुधरने की उम्मीद की जा सकती है और तब तक आ, हम तब तक यही रहेगा कि बाज़ार liquidity driven, news driven, sentiment driven movement दिखा सकता है। कभी उसके कारण पॉजिटिविटी रहेगी, कभी नेगेटिविटी रहेगी, लेकिन मेजर इश्यूज बैंक कैपिटलाइजेशन और फिस्कल प्रूडेंस के हैं वहाँ पर।
बिल्कुल, चलिए शुक्रिया प्रकाश हमारे साथ इस बातचीत में शामिल होने के लिए। मोहित, आपका भी शुक्रिया हमारे साथ इस बातचीत में शामिल होने के।